तो हमें काफी मेसेजिस आते रहते हैं हमारे सब्सक्राइबर्स के कि वो पूछते हैं कि कोई ऐसी जगाएं हैं जहां पर थोड़े रेंट्स कम हो जैसे कि लंडन बहुत जादा एक्सपेंसिव है उस कंपैरिजन में क्या हमें थोड़ी सस्ती जगाएं मिल सकती हैं क्या रहन लंडन के बिलकुल पास हैं छोटे-छोटे टाउंस हैं जहां से अगर आपको लंडन पहुंचना है तो आपको विदिन 60 मिनिट्स के अंदर अंदर सेंटर लंडन में पहुंच सकते हैं तो यह हैं कम्म्यूटर टाउंस और बेसिकली इनके रेंट्स भी काफी रीजनेबल ह चली वीडियो को शुरू करते हैं आपको मैं बताता हूं कौन-कौन से हैं लेट्स आद वीडियो तो इन कम्म्यूटर टाउंस का बेस्ट होने का करेटिरिया यह है कि यहां पर रेंट्स बहुत सस्ते हैं कम्यूट टाइम म्यूटिंग डिस्टंस भी जादा नहीं है सेंटर लंडन से तो सबसे पहला जो टाउन है वो है कोल्चेस्टर जिसके इस्ट ओफ लंडन पढ़ता है 60 माइल के आसपास और एसेक्स के बॉर्टर वे पढ़ता है जो कि एक अलग से काउंटी है और वहां से लिवरपूल स्टेशन जो कि सेंटर लंडन का लिवरपूल स्टेशन है इसमें टाइम लगता है 50 मिनिट्स और वहां पर एवरेज मंतली रेंट आपको 800 पाउंड से 900 पाउंड में मिल जाएगा तो बेसिकली बात वही है कि कम्यूट मेंगा थोड़ा हो जाता है इन टाउन से लेकिन वही है कि आजकल हर कोई पांचो दिन तो जा नहीं रहा है तो कुछ कम दिन जाना है अगर एक या दो दिन जाना है तो आप कम्यूट टाउंज को चूज कर सकते हैं और रेंट पर पैसे बचा सकते हैं तो नेक्स्ट है रेड हिल जो की राइगेट सरी के पास पढ़ता है वहां से चैंट्र लंडन सिर्फ 20 माइल है और लगभग आपको वहां से अगर कम्यूट करें अब लंडन ब्रिज तक 31 मिनट में पौन सकते हैं और रेंट्स का वहां पर राउंड आपको 1,050 के आसपास 1,500 पांड के आसपास आपको वहां पर अकॉमेडिशन मिल सकता है तो जो नेक्स टाउन है वो है क्रॉली जो की ससेक्स के हाट में पढ़ता है ससेक्स अलग से काउंटी है लंडन के बिलकुल साथ लगती हुई तो ये लंडन और ब्राइटन के बिल्कुल बीच में पड़ता है तो वीकेंड पे अगर आपको ब्राइटन घूमने जाना हो तो वो भी उसे साब से भी काफी अच्छी लोकेशन है लंडन विक्टोरिया जो स्टेशन है लंडन का उसमें लगते हैं 45 मिनिट वहां पे एवरेज मंतली रेंट वही थाउजन फिफ्टी यहां वही ऐवं इलेवन उनडर तक आपको मिल जाता है जो नेक्स टाउन है वो है चैंसफ़र्ड चैंसफ़र्ड एक काफी अच्छा टाउन है यहाँ पे काफी शॉपिंग सेंटर्स वगएरा है अपने शॉपिंग सेंटर्स के लिए काफी फेमस है यह और लंडन से काफी पास में पढ़ता है तो राउंड 37-38 मिन लग जाते हैं यहां से लंडन सिटी लिवरपूल स्टीट पहुंचने में तो वन बेडरूम का यहां पे 800 पांड से स्टार्ट हो जाता और 1000 पांड में आपको अच्छी एक प्रॉपर्टी मिल सकती है यहां पे तो यह तुसे सारे बेस्ट टाउन अब बात करते हैं कि चीपस टाउन जो क लगेंगे रेल में और जो एवरेज रेंट है इस जगह का वो है 743 पांड तो रेंट में आप काफी पैसा बचा सकते हैं अगर आपको कम्यूट का कम दिन के लिए करना है वीक्स में तो इस अ गुड ऑप्शन नेक्स्टन साओ्ध हम्टन आपको पता ही होगा काफी क्रिकेट मैचस भी खोते रहते हैं वहाँ पे और वहां से साओ्ध हम्टन एक अलक से सीथी है काफी बड़ी सिथी है sicher वह वहां से आपको जो टाइम लगेगा वो लगेगा अराउन एक्टी मिनट्स और कम्यूट एक्सपेंसिब भी है वहाँ से बट वही है कि रेंट काफी सस्ता है वहाँ पे अराउंड 800 पाउंड के आसपास आपको वहाँ पर घर ले सकते हैं अगर आप थोड़ा सा स्टेशन से दूर जाकर घर ढूंडे तो इट से गुड़ ऑप्शन दोस फो आर लुकिंग फर चीप और गुड़ प्लेस तो नेक्स्ट है नॉर्थ हम्टन नॉर्थ हैंटम से जो नेरस्ट लंडन स्टेशन पढ़ता है वह लंडन यूस्टन जो कम्यूट टाइम है वह अंडर अवर है मतलब 50-60 मिनिट्स में आप लंडन पहुंचाएंगे और जो रेंट है वह स्टार्ट हो जाता है 700 पाउंड से तो काफी अच्छी ऑप्चन है काफी चीप इन सब में से तो next एक काउंटी है Kent Kent काफी अच्छी काउंटी मानी जाती है और वहाँ पर स्कूल्स वगरा भी काफी अच्छे है तो वहाँ का एक टाउन है चैथम चैथम से आप लंडन पहुन सकते हैं विदिन 40-45 मिनेट्स और यह मैं स्टेशन तो स्टेशन का आपको टाइम बता रहा हूं और जो नेरा स्टेशन इसके साथ पढ़ता है वह है लंडन विक्टूरिया और इस कम्यूटर टाउन के जो रेंट्स है वो स्टार्ट हो जाता है तो आप 800 प्लस से तो आप 800 पाउंड में अट लीस्ट वन बेड्रूम वहाँ पर ले सकते हैं जो काफी अच्छी आप्शन है नेक्स जो के पढ़ता है वो पढ़ता है एश्वर्ड एश्वर्ड से सेंट पैंक्रस इंटरनेशन स्टेशन का जो टाइम है वो है थर्टी एट मिनिट्स रेंट जो सहें वो स्टार्ट हो जाते नाइन फिप्टी थी से एश्वर्ड भी काफी स्टेटीजिक लोकेशन पर है क्योंकि यहां से आपको यूरोप जाने के लिए भी ट्रेंस मिल जाती है और यहां से आपको बीच आसपास काफी पढ़ जाते हैं काफी एरियास हैं यहां पर गूमने वाले स्मॉल टाउंस लाइक राई हो गया यह है तो जिनको हेस्टिंग के बारे में जाना है मैं यहां पर एक वीडियो लिंक कर दूंगा तो आप वह देख सकते हैं हम हेस्टिंग गूमने गए थे तो काफी अच्छी जगा है और काफी स्रेटीजिक लोकेशन पर यह टाउन तो यहां से आप सस्ते रेंट में रह सकते हैं आफिस लंडन भी या सकते हैं और प्लस आप यहां से गूमने भी जा सकते हैं येरोप प्लस वीच एरियास ऑफ इंगलेंड जो नेक्स टाउन की मैं बात करने जा रहा हूं वह हैं फॉक्स टॉन और वहां से सेंट पैंकरेस इंटरनेशनल वही वन आवर के अंधर आप पहुंझ जाएंगे और जो रेंट वहां पर start हो जाते हैं वह start हो जाते हैं 750 पॉंड से तो जो next टाउंस की मैं बात करने जा रहा हूं वो विदिन 30 मिनट से लंडन के और लेकिन यह थोड़े से expensive हो जाते हैं compared to Kent या अधर जो मैंने आपको काउंटी स बता ही है तो सबसे पहले आता है सेंट एल्बंस सेंट एल्बंस काफी पॉश एरिय अच्छा एरिय माना जाता है और वहां पे रेंट स्टार्ड हो जाते हैं 1200 पाउंड से और वहां से सेंट पैंकरस इंटरनेशल स्टेशन पे आपको आने में लगेंगे सिर्फ 22 मिनिट तो वहां से फास्ट्रेंज चलती है चाहे वह दूर भी है लेकिन आप जल्दी लंडन पॉंच सकते हैं तो यह एक अच्छा उप्शन है उन लोगों के लिए जो की स्पेंड करना चाहते हैं राउंड 1200 पाउंड तो जो नेक्स कम्यूटर टाउन है वह है वेल्विन गार्डन जहां से 29 मिर्ट्स लगते हैं किंग क्रॉस पहुंचने के लिए अच्छा टाउन है यह भी आप उसको चेक आउट कर सकते हैं तो यहां पर रेंट हैं वो स्टार्ट होते 1100 पाउंड से तो यह टाउन्स है जो आप चेक आउट कर सकते हैं थोड़े सस्ते रेंट के लिए और यह उन लोगों के लिए भी है जिनको लंडन की भीडबार पसंद नहीं है और वो थोड़ा शांत एरियास में रहना चाहते हैं तो उनके लिए उप्शन भी है जो नेक्स्ट जो टाउ रेंट वहां से स्टार्ट हो जाता है वही 1,000 पाउंड से और अच्छी जगह है वहां पर काफी इंडियन्स हैं तो मिल्टन कीज भी आपके लिए उप्शन हो सकती है बैटफर्ड है बैटफर्ड नेक्स्ट है जहां पर वहां पर भी इंडियन कम्यूटी अच्छी खासी ह है और 47-50 मिनिट में आप सेंट पैंक्रस स्टेशन पहुन सकते हैं वह सेंटर लंडन में लेकिन ऑफिसे उससे थोड़े से दूर हैं तो उसके आगे भी आपको थोड़ा कम्यूट करना पड़ सकता है तो यह चीज थोड़ी ध्यान में रखे गया जिनके भी ऑफिसे लंड थोड़े चीप एरिया भी बताइए तो उनके लिए वीडियो थी ओफुली आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो हैल्फुल लगी हो तो आप इन टाउंस को सर्च कर सकते हैं अपनी रिसर्च कर सकते हैं उन पर कौन सा एरिया कितने प्राइस में आपके लिए सही तो आप कॉमेंट से मताइए कि आपने इन में से क्यों से एरिया के बारे में सुन रखा है यहां कौन से एरिया और हैं जो मैंने इस वीडियो में कवर नहीं करें और बाखी लाइक शर सब्सक्राइब मार दीजेगा और हमारी मोटिवेशन के लिए बैल आइकन दबा दीज